अरे तुझे पता है जोमैटो का आईपीओ आ रहा है नेक्स्ट मंथ, और ये तो छोड़ पेटीएम का भी आईपीओ आ रहा है, और तो और साल का सबसे बड़ा आईपीओ एलआईसी भी आने वाला है। भाई ये सारी कंपनीज जब लिस्ट हो जाएंगी ना तो मैं तो पक्का इसमें इन्वेस्ट करने वाली हूँ। अरे तुझे पता है यार, मैंने वेदांता में इन्वेस्ट किया था, वो Delist होने वाली है यार। जब मार्केट में बहुत सारे आईपीओज आ रहे थे तब हमने स्टॉक लिस्टिंग के बारे में तो कई बार सुना था, लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि बहुत सारी लिस्टेड कंपनीज Delist भी हो जाती है। Hello everyone, welcome back to ticker. मैं हूं कीर्ति और आज हम बात करने वाले हैं Delisting के बारे में कि आखिर क्यों कोई company Delist होती है और Delist हो जाने के बाद उस company का क्या होता है। और सबसे important part, as an investor अगर हम किसी company में इन्वेस्टेड है और वो company बाद में Delist हो जाए तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए। तो इन सारे ही टॉपिक्स पे आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल आइकन को भी हिट कीजिएगा ताकि ऐसी ही बहुत सारी इंफॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक एकदम टाइम पे पहुंचती रहे। तो चलिए सबसे पहले ये डिस्कस करते हैं कि आखिर ये Delisting होता क्या है। तो जिस भी लिस्टेड company को stock market से रिमूव कर दिया जाता है और जिसके स्टॉक्स पर हम कोई भी बाइंग या सेलिंग नहीं कर सकते, वो delisted stock हो जाते हैं। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि ऐसे स्टॉक्स पर न तो हम कोई ट्रेडिंग कर सकते हैं और ना ही कोई बाइंग और सेलिंग, चाहे वो एनएसई पे हो या फिर बीएसई पे हो। और ये पूरे ही Delisting के प्रोसेस को गवर्न किया जाता है sebi की तरफ से। अब company दो तरीकों से Delisting को अवेल कर सकती है, जिसमें सबसे पहला है कंपलसरी Delisting और दूसरा है वॉलेंटरीली Delisting. तो कंपलसरी Delisting में तो company को sebi की तरफ से ही Delist किया जाता है। अब इसके कई सारे रीजंस हो सकते हैं, जैसे कि मे भी हो सकता है company ने कोई इलीगल एक्टिविटी परफॉर्म की हो या फिर पर्टिकुलरली कोई भी कंप्लायंस इशू को फुलफिल ना किया हो। और दूसरा voluntary delisting में company खुद से ही चाहती है कि वो stock market से Delist हो जाए। अब इसके भी कई सारे कारण हो सकते हैं, जैसे कि company को ऐसा लग रहा हो कि लिस्ट हो के उन्हें कोई खास बेनिफिट नहीं मिल रहा है, या फिर मे बी company को लिस्टेड रखने के लिए उन्हें एक सिग्निफिकेंट कॉस्ट को उठाना पड़ रहा है जो कि उनके लिए सही नहीं है। इवन कई सालों का डेटा देखते हुए ये ऑब्जर्व किया गया है कि 2002 से 2020 के बीच में सबसे ज़्यादा कंपनीज को कंपलसरीली Delist किया गया है। जैसे कि आप इस ग्राफ से देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा कंपनीज कंपलसरी Delist हुई है और फिर लिक्विडेट हुई है एंड then voluntarily उन्होंने Delist किया है। बट कोई भी company आखिर Delist क्यों होना चाहती है? तो देखिए, कंपनीज के लिस्ट होने के अपने कुछ फायदे और कुछ नुकसान होते हैं।
ऑलमोस्ट सारे ही स्टार्टअप्स का ये एक ड्रीम होता है, एक अल्टीमेट गोल होता है कि वो एक दिन अपना आईपीओ लॉन्च करे और stock market में लिस्ट हो जाए। और आईपीओ लॉन्च करके लिस्ट होने के अपने ही कुछ फ़ायदे होते हैं। तो आखिर क्यों फिर ये कंपनीज Delisting को ऑप्ट करती है? तो इस चीज़ को समझने के लिए पहले हम ये समझ लेते हैं कि आखिर कोई company लिस्ट क्यों होना चाहती है। तो लिस्ट होने के कई सारे बेनिफिट्स होते हैं। तो अगर हम थोड़ा रियलिस्टिकली बात करें तो कोई भी company आईपीओ लॉन्च करने का मेजर रीज़न और सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न होता है उनका पैसा। आईपीओ रूट के थ्रू जो भी फंड्स वो रेस करते हैं उन्हें वो कई तरीकों से इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि उनके बिजनेस एक्सपेंशन में या फिर कोई न्यू प्रोडक्ट लॉन्च में या फिर किसी पर्टिकुलर रिसर्च एंड डेवलपमेंट में या फिर अपने डेट को पे ऑफ करने के लिए। एंड इवन इनके नॉन मॉनेटरी बेनिफिट्स भी है, जैसे कि एक बार जब company लिस्ट हो जाती है तो उनकी विजिबिलिटी बढ़ जाती है, लोग उस company पर और ज़्यादा ट्रस्ट करने लगते हैं। एंड एक बार जब company पब्लिक हो गई तो उनकी क्रेडिबिलिटी भी ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है और उन्हें बड़ी आसानी से बैंक्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन भी मिल जाता है। बट company की Delist या फिर स्पेसिफिकली voluntary Delist होने का रीज़न, सबसे बड़ा रीज़न ये होता है कि कंपनीज को ये लगता है कि अब लिस्टेड रहने का कोई खासा बेनिफिट नहीं है या फिर उस company को पब्लिक रखने के लिए एक सिग्निफिकेंट कॉस्ट उन्हें पे करनी पड़ रही हो। तो ये कुछ रीज़न है जिनकी वजह से कंपनीज Delist होना पसंद करती है। तो चलिए अब जानते हैं कि आखिर ये Delisting का प्रोसेस होता कैसे है। तो company अपने बोर्ड के अप्रूवल के बिना stock market से Delist नहीं हो सकती और इस बोर्ड मेंबर्स में आते हैं उनके company के प्रमोटर्स और इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स। और इस Delisting प्रोसेस के दौरान company को एक फ्लोर प्राइस को डिसाइड करना होता है। फ्लोर प्राइस यानी कि वो मिनिमम प्राइस जिस पे company अपने शेयर्स को Delist करेगी या फिर पब्लिक से वापस बाय बैक करेगी। और इसी फ्लोर प्राइस पे 67% शेयर होल्डर्स को अग्री करना होता है, तभी ये प्रोसेस आगे बढ़ पाता है। और जैसा कि आईपीओ लाते वक्त company बुक बिल्डिंग प्रोसेस करती थी, वैसे ही Delist होते वक्त company reverse book building process करेगी और ऐसा करके company के प्रमोटर्स के पास एटलीस्ट 90% ऑफ शेयर्स की ओनरशिप होनी चाहिए, तभी इस company की पूरी पूरी ओनरशिप प्रमोटर्स के पास आएगी और ऐसे ही एक लिस्टेड company Delist होती है। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की कि अगर हमने किसी ऐसी company में इन्वेस्ट कर लिया जो आगे चल के Delist होने वाली है या हो सकती है, तो ऐसी सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए? क्योंकि जब भी ऐसी कोई Delisting की न्यूज़ सडनली company अनाउंस करती है तो इससे इन्वेस्टर्स को काफ़ी शॉक महसूस होता है, क्योंकि अभी भी बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टर्स हैं जो ये Delisting के कॉन्सेप्ट से अनअवेयर हैं। तो इसीलिए किसी भी company में इन्वेस्ट करने से पहले हमें ऐसे कुछ पैरामीटर्स हैं जो देख लेने बहुत इंपॉर्टेंट है, ताकि हम ऐसे सिनेरियो को कभी फेस ना करें। जिसमें सबसे पहला ये है कि company कभी भी ओवरनाइट ये डिसाइड नहीं करती है कि उसे Delist होना है।
ये एक पैटर्न होता है कि company पास में बहुत सारे लॉसेस कर रही हो या फिर बहुत सारे सेबी की कंप्लायंसेस को रेगुलेट नहीं कर पा रही हो, तो इन केसेस में कंपनीज को Delist होना पड़ जाता है, चाहे वो वॉलेंट्रीली हो या कंपलसरी। तो ऐसे केसेस में इन्वेस्टर्स को इन सारी ही चीज़ों से अवेयर रहना बहुत ज़रूरी है कि वो कहीं ऐसी किसी company में इन्वेस्ट तो नहीं कर रहे जो सेबी की कंप्लायंस को रेगुलेट नहीं कर पा रही है, या फिर कंटिन्यूसली बहुत टाइम से लॉसेस में चल रही है, या फिर पब्लिक रहने के कॉस्ट को उठा नहीं पा रही है। लेकिन फिर भी अगर आप गलती से कोई ऐसी company में इन्वेस्ट कर लेते हैं जो Delist होने वाली है, तो ऐसी सिचुएशन में क्या करें? तो ऐसी सिचुएशन में जितना जल्दी आप अपने शेयर को सेल ऑफ कर देंगे उतना बेटर होता है। इवन अगर आप सेल ऑफ ना भी कर पाए तो जब प्रमोटर्स इस शेयर्स का बाय बैक लेंगे तब आप अपने शेयर्स को सेल ऑफ कर दीजिए, क्योंकि वंस अगर ये company market से Delist हो गई तब आपका पूरा का पूरा पैसा नुकसान हो जाएगा। और as an investor company delist होगी या नहीं ये हमारे हाथ में नहीं होता है, ये एक अनकंट्रोलेबल फैक्टर है। तो इसीलिए ऐसी सिचुएशन में सबसे बेटर यही होता है कि आप अपने लॉस को मिनिमाइज कर लो, सबसे वाइज डिसीजन यही रहता है। और भी कई सारे ऐसे इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट्स को हमने कवर किया है Quest by Finology के प्लेटफॉर्म पे। Quest by Finology एक लर्निंग प्लेटफॉर्म है जो आपको stock market और फाइनेंस के और भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट से अवेयर कराता है। अगर आप बिगिनर हैं तो आप Quest पे जाके बहुत सारे Free courses हमने अवेलेबल रखे हैं, वो आप पढ़ के अपने फाइनेंशियल कॉन्सेप्ट्स को और स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। इन सारे ही कोर्सेज के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। I hope आपको आज की हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और हाँ, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। तब तक keep investing, keep learning. Bye bye.